Welcome student, class 9th English में, words as expressions, unit 10, काध्यान, unit 10 है, reading comprehension, का आर्थ होता है, समझ भूच कर पढ़ना, read the following passage and answer the question that follows, see workbook page number 141, workbook page number 141 निकालेंगे, question आएंगे, question 1 है, tourism is about taking up to, का अर्फता है, परियतन एक यात्रा लेने के बारे में है, यह आया गास्मेंट to a place under an expert guide for hiking in remote places, मतलब लंबी पैदल यात्रा for visiting a place to sightseeing, एक जगह पर जाने के लिए, यह सारी चीज़े क्या होती है, परियतन में शामिल होती है, इसलिए इसका सही उत्तर क्या होगा, the all of the aware, उत्तर होगा, अब सेकेंड, सेकेंड फुरू करते हैं, by hiking in, wildness in the author name, जंगल में लंबी पैदल यात्रा के लिए क्या है, और इसका मतलब क्या होता है, अब लंडि और इर्यास, और अज़ितन अब उन्हाबिते एरियास, और इसप्राइड इननएं अब उन्हामिते इरियास, तो दीटर सही धार्ड एंगल एंगल मैंदेश होती है, इस्श्रा खने जाएं और एंघ्ट का नाम है, इस्ट क्रूज आएं। और यह क्या है इसका उत्तर है कि एक बड़ा जहाद जो लोगों को यात्रा का क्या कहता है आनन्द देता है इसका उत्तर है नेक्स्ट आवाता है मतला जानकारी एक का एक खोजने को की कोशिश की गई है अब A और B करेंगे ए है लुक फॉर लुक फॉर का उत्तर क्या होगा यह देखते हैं एक पोर सही है तो लुक फॉर मतला ढूनना है तो ढूनने को क्या कहते हैं सच कहते हैं तो इसका सही उत्तर क्या होगा A का सही उत्तर होगा और सच यह है अब सेकंड ही लुक अप्टू, लुक अप्टू मतलब जहांकना, जहां उसका उत्तर जो है, सेकंड का बी का उत्तर जो है, वो थर्ड सही है, एक व्यक्ति के लिए, क्या होता है, having a great deal, a great deal of respect for a person, लुक अप्टू देखना, तो फर्ड उत्तर होगा, उसके लिए, next, लुक अप्टू, मतलब की रहा देखूंगा, तो इसका सही उत्तर आएगा, second, बेसब्डी से इंतुजांग, आवे इगर जो, जिसकी होगा, देंडी है, लुक अप्टू, लुक अप्टू, मतलब देखो तो जो इसमें शेश है, मतलब सही उत्तर आएगा, तो यह हो जाएगा, अब, केरी, second ही, यह हो है, second, we write the following verse to removing the suffix age, suffix का, आर्थ होता है, यह प्रत्ते होता है, प्रत्य का मतलब होता है, जो अंत में, last में जो है, शब्द, उसको कहते हैं जी, तो removing का मतलब होता है, इसको हटाना, आपको यह इसके अर्थी भी मानू होने चाहिए, तब आप उसको कर सकते हैं, यह, हटाना है आपको, जो लिखा age, agee, तो यहां से age हटाना है, agee लटाएंगे, तो यहां ज़ेगा, only care दिया जाएगा, इस शब्द दिया है carriage, carriage में agee की भी है, इस agee को क्या करना, remove करना, तो जो शब्द नया बनेगा, बो बनेगा, c a r r y, age remove हो जाएगा, फिर है coverage, coverage में agee, तो इसको अलग करेंगे, तो जो नया बनेगा हो, तो आजाएगा, c o v e r, cover, फिर है, how many it is, तो agee, इसको फिर से प्रत्य रटाना है, तो आजाएगा, hermit, h e r, m i g, next, d m, marriage, marriage में agee है, इसे g को remove करेंगे, तो आजाएगा, m e r r, y, इस तरहें, जितने ही प्रत्य रटाना लगे थे, वो सारे क्या हो गए है, remove हो गए है, आजाएगा, जाएगा, शब्दों इसे, next, चरीड है, ता following, words by, adding, suffix, suffix का अर्फ होता है, प्रत्य रटाना, तो भी बताया मैंने, by, as you, double, I, as, प्रत्य जो पंत में जोड़ते हैं, end में, तो इसमें क्या लिएगा है, adding, adding करना मत्द जोड़ता, फिक, तो, pull, suffix दिया है, f-u-l, pull को इन शब्दों में add करना है, पहला शब्द है आप beauty, अब इसमें add करेंगी क्या, full add करेंगी है, तो क्या बनेगा, B-E-A-U-T-I-F-U-L, बुटी, pull कैने सुन्दा, B आएगा, C-O-L-O-U-R, क्या एगा color, तो अजाएगा, C-O-L-O-U-R, F-U-L, color को इन रनी लागा, C-D-U-T-Y-A-U-T, तो क्या जाएगा, D-U-T, को इन? D-U-T-I-F-U-L, अने करता भी पराने अन्ता, D-U-T-I-V-E-N-G-E, क्या एगा, Revenge, तो Revenge मतला होता है, बदला, Revenge को जाएगा, इसका, R-E-V-E-N-G-E, तो जाएगा, R-E, R-E-V-E-N-G-E-F-U-L, G-E-E, H-E-L-P, है, तो क्या जाएगा, है, तो क्या जाएगा, है, फिर है, इसी तकार, M-U-U-T-H, Mouth, तो Mouth का क्या जाएगा, Mouth Pull, और M-E-R, Mercy, Pull, Last का G है, M-E-R-C-Y, तो जाएगा, M-E-R-C-I-F-U-L, M-E-R-C-Y, तो जाएगा, M-E-R-C-Y, तो जाएगा, M-E-R-C-Y, आज आज आपने, Unit 10, अच्छे से पढ़ी, समझी, अपने वर्क बुक में देखा, और प्रत्य की बारे में अध्यन किया, आप इसका कॉपे में लिखेंगे, और बोलने की प्रैक्टेस करेंगे, और सही सही स्पैनी लिखेंगे, थैंकी, समझी.